Hello everyone, welcome to my channel. आज हम लोग Unit 4 Fractional Numbers के Worksheet 8 के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। हमने Worksheet 7 तक के सभी क्वेश्चन सॉल्व कर लिए हैं। अगर आप लोगों ने मेरी वो वीडियोस नहीं देखी है तो मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर वो वीडियोस देख सकते हैं, या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उन सभी वीडियोस के लिंक मिल जाएंगे, आप वहाँ भी देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Worksheet 8 के क्वेश्चंस को सॉल्व करने से पहले हमारे बुक में देखिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, हमें पहले उसे डिस्कस करना होगा। तो देखिए क्या है, properties of multiplication of fractional numbers. Fractional numbers के मल्टीप्लिकेशन की क्या-क्या प्रॉपर्टीज हैं, ठीक है। प्रॉपर्टीज मीन्स उनके क्या-क्या रूल्स होते हैं। तो देखो, multiplication of two fractional numbers, first rule. तो टू फ्रैक्शनल नंबर्स आपको दिए जाए तो उसे कैसे मल्टीप्लाई करना है, तो ये हमने लास्ट वीडियो में सीखा था। देखो Worksheet 7 में आपको इसी टाइप के क्वेश्चंस थे, आपको टू, अ, फ्रैक्शनल नंबर्स दिए रहते थे, आपको क्या करना था, इन्हें मल्टीप्लाई करना था। तो यहाँ भी आपको देखो क्या करना है, अ, what is two upon three into one upon five, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें क्या मिलेगा। तो हम, हमने सीखा था ना कि कैसे मल्टीप्लाई करना है। दो फ्रैक्शनल नंबर्स अगर हमें दिए जाए तो हम क्या करेंगे, देखो इन दोनों के न्यूमरेटर्स को मल्टीप्लाई करते हैं एंड दोनों के डिनोमिनेटर्स को मल्टीप्लाई करते हैं। Two into one two, three into five fifteen. But अगर यहाँ देखो क्या है, let us interchange the place of fractional numbers. But अगर इनके प्लेस को चेंज कर दें हम, that means one upon five देखो सेकंड प्लेस पर है, अगर इसे हम फर्स्ट प्लेस पर ले आए and two upon three first में है, उसे हम सेकंड में ले आए, तो क्या होगा, देखो वन अपॉन फाइव को फर्स्ट में लाया गया है एंड टू अपॉन थ्री को सेकंड प्लेस पर लाया गया है। तो जब इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आता है, देखो one, one into three, one into two, two, five into three, fifteen. तो भी आप देखो इन्हें ऑब्जर्व करो, जब हमने two upon three into one upon five किया तो हमें क्या रिजल्ट आया, टू अपॉन फिफ्टीन। और अगर इनके प्लेस को इंटरचेंज कर देते हैं तो हमारा क्या रिजल्ट आता है, टू अपॉन फिफ्टीन। आपको कुछ भी डिफरेंस दिख रहा है? नहीं। देखिए दोनों के प्रोडक्ट सेम है, तो इससे क्या कंक्लूजन हमें मिलता है कि, अ, अगर आपको, अ, दो, अ, फ्रैक्शनल नंबर्स दिए जाते हैं तो इन दोनों का जो प्रोडक्ट आता है, अगर हम इनके प्लेस को इंटरचेंज कर देते हैं तो उसका जो प्रोडक्ट आएगा दोनों सेम रहेंगे, ठीक है। देखो यहाँ हमारे बुक में दिया भी गया है, we observe that the product in both the case is same. अगर हम इसे ऑब्जर्व करते हैं तो दोनों केस में प्रोडक्ट सेम आता है, ठीक है ना। टू अपॉन फिफ्टीन, अ, आया था, दोनों केस में टू अपॉन फिफ्टीन आया था।
तो आपको यहाँ पे देखो लिखा गया है if two fractional numbers are multiplied in either order the product remain the same. अभी जो मैंने बताया था कि अगर आपको टू फ्रैक्शनल नंबर्स दिए जाएँ और अगर इनके ऑर्डर को चेंज कर दिया जाए, इनके प्लेस को चेंज कर दिया जाए, तो भी इनके जो प्रोडक्ट होंगे वो इक्वल होंगे। ठीक है, ये आपका फर्स्ट रूल है। सेकेंड रूल है हमारा multiplication of a fractional number by one. अगर किसी फ्रैक्शनल नंबर को वन से मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या आता है, देखो three upon five into one. इसे कैसे मल्टीप्लाई करते हैं हम लोग, न्यूमरेटर के साथ वन को मल्टीप्लाई कर देंगे, three into one upon five, तो थ्री अपॉन फाइव आएगा। तो देखो क्या होता है, आपको आ, किसी भी फ्रैक्शनल नंबर को वन से मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या आया, आप देखो सेम वो ही नंबर आ गया है, थ्री अपॉन फाइव ही आ गया है। तो आपको क्या कंक्लूजन यहाँ से मिलता है कि किसी भी फ्रैक्शनल नंबर को अगर हम वन से मल्टीप्लाई करते हैं तो सेम वो ही फ्रैक्शनल नंबर हमें मिलेगा। If a fractional number is multiplied by one the product is the fractional number itself, हमें सेम फ्रैक्शनल नंबर्स मिल जाएगा। थर्ड प्रॉपर्टी है multiplication of a fractional number by zero. किसी फ्रैक्शनल नंबर को अगर हम जीरो से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें क्या मिलता है, देखो seven upon eleven into zero multiply करने से क्या होगा, जीरो। हम लोग जानते हैं कि किसी भी नंबर को अगर जीरो से मल्टीप्लाई करें तो क्या हमें मिलेगा, जीरो ही मिलेगा। तो ये सेम रूल आपका फ्रैक्शनल नंबर के साथ भी अप्लाई होता है। किसी भी फ्रैक्शनल नंबर को अगर आप जीरो से मल्टीप्लाई करो तो क्या मिलेगा आपको, जीरो मिलेगा। ठीक है, नेक्स्ट प्रॉपर्टी है, देखो इन तीनों फ्रैक्शनल नंबर्स को आप देखो क्या किया गया है, ग्रुपिंग में मल्टीप्लाइड किया गया है। फर्स्ट टाइम में क्या किया गया है, one upon two into one upon five, इन दोनों का ग्रुप बनाया गया है, इंटू थ्री अपॉन फोर इसे बाहर रखा गया है। ठीक है, और सेकेंड टाइम में देखो क्या किया गया है, वन अपॉन टू को बाहर रखा गया है, one upon five and three upon four का ग्रुप बनाया गया है। तो इन दोनों से देखो क्या आता है, अगर हम इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं one upon two into one upon five, देखो क्या आया, one upon ten into three upon four. ठीक है, अब इन दोनों को जब मल्टीप्लाई करते हैं तो थ्री अपॉन फोर्टी आता है। सिमिलरली यहाँ देखो इनके ग्रुप को चेंज कर दिया गया है, वन अपॉन टू को बाहर रखा गया है इसे, and second and third fraction को क्या किया गया है, ग्रुप बनाया गया है। तो यहाँ देखो क्या आता है, one upon two into one into three, three, five into four, twenty. फिर इन दोनों को मल्टीप्लाई करा गया है तो थ्री अपॉन फोर्टी आया है। तो कुछ भी डिफरेंस आपको दिख रहा है नहीं, दोनों के प्रोडक्ट क्या है, सेम आ गए हैं। देखो three upon forty, three upon forty. तो यहाँ क्या कंक्लूजन हमें मिलता है, if three fractional numbers are multiplied in any order the product remain the same. अगर थ्री फ्रैक्शनल नंबर्स को मल्टीप्लाई किया जाता है किसी भी ऑर्डर में, that means या आ, कि first fractional number second fractional number को मल्टीप्लाई करो, फिर उससे आप थर्ड फ्रैक्शन से मल्टीप्लाई कर दो, या फिर आप फर्स्ट को छोड़ दो, सेकंड और थर्ड को मल्टीप्लाई करो, उसके बाद आप उन्हें फर्स्ट वाले से करो। तो आप किसी भी ऑर्डर में आप मल्टीप्लाई करो, आपको प्रोडक्ट सेम मिलेगा।
तो चलिए अब हम लोग Worksheet 8 के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है फिल इन द ब्लैंक्स। देखो आपको क्या करना है, इन ब्लैंक्स को फिल करना है। तो फर्स्ट में हमारे पास है one upon two into four upon five equal to, यहाँ फिल करना है इंटू फोर अपॉन फाइव। तो यहाँ आप देखो, यहाँ इक्वल टू का साइन है, इसका मतलब आपको होता है क्या कि लेफ्ट में जो नंबर्स हैं आपको राइट में भी सेम नंबर्स आएंगे, ठीक है। तो आप यहाँ देखो one upon two first fraction है, सेकंड फ्रैक्शन फोर अपॉन फाइव है लेफ्ट में। राइट में आप देखो सेकंड फ्रैक्शन आपको गिवन है, फर्स्ट फ्रैक्शन मिसिंग है, तो इसका मतलब यहाँ क्या फिल होगा हमारा वन अपॉन टू, ये फर्स्ट फ्रैक्शन आपका यहाँ फिल होगा। सेकंड में आप देखिए सेवन अपॉन थर्टीन इंटू, यहाँ हमें सेकंड फ्रैक्शन मिसिंग है, equal to first fraction missing है इंटू नाइन अपॉन सेवनटीन। तो यहाँ आप देखो लेफ्ट में फर्स्ट फ्रैक्शन क्या है सेवन अपॉन थर्टीन, राइट में आप देखो सेवन फर्स्ट फ्रैक्शन मिसिंग है, आपका यहाँ क्या फिल होगा सेवन अपॉन थर्टीन, ठीक है। अब देखो लेफ्ट में सेकंड फ्रैक्शन मिसिंग है और राइट में आपको गिवन है सेकंड फ्रैक्शन, तो ये आपका यहाँ फिल होगा नाइन अपॉन सेवनटीन। देखो दोनों इक्वल हो जाएंगे, इन दोनों को अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो seven upon thirteen into nine upon seventeen, seven upon thirteen into nine upon seventeen same है। थर्ड में है देखो सेवन अपॉन नाइन इंटू यहाँ हमें फिल करना है इक्वल टू जीरो। तो अभी मैंने प्रॉपर्टी बताई थी मल्टीप्लिकेशन की, जो प्रॉपर्टी है क्या है, किसी भी फ्रैक्शन को अगर आप जीरो से मल्टीप्लाई करो तो आपका रिजल्ट क्या आएगा जीरो। यहाँ देखो हमें रिजल्ट दिया गया है जीरो, तो इसे किस नंबर से हमें मल्टीप्लाई करना है आपको ये देखकर समझ जाना चाहिए। क्या करना है हमें जीरो से मल्टीप्लाई करना है। किसी भी फ्रैक्शन को अगर आप जीरो से मल्टीप्लाई करोगे तो आपका रिजल्ट क्या आएगा जीरो। फोर्थ में है one one upon two into यहाँ फिल करना है equal to one one upon two. तो आप देखो जो नंबर आपका लेफ्ट में है सेम नंबर आपका राइट में आया है। तो ये कब होता है, जब किसी भी नंबर को अगर हम वन से मल्टीप्लाई करते हैं तभी हमें सेम नंबर मिलता है। तो आप देखो कि इस फ्रैक्शनल नंबर को किससे मल्टीप्लाई करना है, हमें वन से मल्टीप्लाई करना है। जब वन से मल्टीप्लाई करेंगे तभी आपका सेम नंबर प्रोडक्ट में आएगा, ठीक है। तो यहाँ वन फिल होगा। नेक्स्ट है देखिए one upon two into one upon three, इसे ब्रैकेट में रखा गया है into one upon five equal to यहाँ हमें फिल करना है into one upon three into one upon five, इसका ग्रुप बनाया गया है। तो आप देखो दोनों साइड में, लेफ्ट साइड में एंड राइट साइड में, अब देखो वन अपॉन थ्री है, वन अपॉन फाइव है, क्या मिसिंग है, तो देखो वन अपॉन टू मिसिंग है, यहाँ वन अपॉन टू फिल होगा, ठीक है। अ, उसके बाद देखिए five upon six into one, तो किसी भी फ्रैक्शनल नंबर को अगर हम वन से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें सेम रिजल्ट आता है, तो आपका यहाँ फाइव अपॉन सिक्स होगा, ठीक है।
फिर है हमारे पास देखो two five upon seven into यहाँ हमें फिल करना है और रिजल्ट क्या आया ज़ीरो। तो अभी मैंने बताया था किसी भी नंबर को अगर आप ज़ीरो से मल्टीप्लाई करो तभी आपको रिजल्ट क्या आएगा ज़ीरो। दैट मीन्स यहाँ हमें ज़ीरो फिल करना है। फिर है आपके पास देखो यहाँ फिल करना है हमें into one equal to fifteen upon twenty eight. तो आप देखो यहाँ हम क्या फिल करेंगे कि उसमें वन से मल्टीप्लाई करने से आपका ये नंबर आया। तो आप देखो मैंने अभी बताया था कि किसी भी नंबर को अगर वन से आप मल्टीप्लाई करो तो आपका सेम नंबर आता है प्रोडक्ट में। तो यहाँ देखो प्रोडक्ट क्या है फिफ्टीन अपॉन ट्वेंटी एट, आपका यहाँ फिफ्टीन अपॉन ट्वेंटी एट ही फिल होगा, तभी तो इसे वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका फिफ्टीन अपॉन ट्वेंटी एट आता है। नेक्स्ट है eleven upon seventeen into zero. तो इन दोनों को अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या मिलेगा हमें ज़ीरो मिलेगा। किसी भी नंबर को अगर ज़ीरो से मल्टीप्लाई करो तो हमें ज़ीरो मिलता है। नेक्स्ट है टू अपॉन फाइव इंटू यहाँ हमें फिल करना है इंटू फाइव अपॉन सिक्स, इतना आपको लेफ्ट साइड में दिया गया है, equal to three upon seven into five upon six into यहाँ हमें फिल करना है। तो आप देखो दोनों साइड में आप कंपेयर करो कि क्या हमें मिला हुआ है और क्या मिसिंग है। टू अपॉन फाइव हमें देखो यहाँ मिला हुआ है, इधर मिसिंग है, ठीक है। फाइव अपॉन सिक्स है हमारे पास, फाइव अपॉन सिक्स इधर भी है। क्या मिसिंग है देखो यहाँ आपको टू अपॉन फाइव है बट यहाँ नहीं है, थ्री अपॉन सेवन है, फाइव अपॉन सिक्स है, यहाँ आपको टू अपॉन फाइव नहीं है, दैट मीन्स यहाँ टू अपॉन फाइव मिसिंग है। तो राइट में तो हमारा फिल हो गया, लेफ्ट में आप देखो क्या मिसिंग है, two upon five, two upon five है, five upon six, five upon six है, क्या मिसिंग है थ्री अपॉन सेवन, ये आपका यहाँ आएगा, ठीक है। तो Worksheet 8 के सभी क्वेश्चंस हमारे सॉल्व हो गए हैं। आई होप आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे। वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कर देना, चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड बेल आइकन को प्रेस करना ताकि मेरी आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you.